नंदिक राम के अपने सहयोगी शुभेंदु अधिकारी के बगावत ने ममता बनर जी को ऐसा चोड़ पहुचाया कि उन्होंने ठीक एक महीने बाद एलान कर दिया वो उनके गड़ से ही चुनाव लड़ेंगी शुभेंदु ने जवाब दिया अगर मुख्यमंत्री पचास हजार बोट से नहीं हारीं तो राजनीती छोड़ दूगा ममताब एनर जी के पशिम मंगाल की सत्ता के शिखर पर जाने के रास्ते में नंदी ग्राम सबसे बड़ा पुल साबित हुआ वाममोचा सरकार वहां एक केमिकल फैक्टरी बनाना चाहती थी इंडोनेशिया की कमपनी सलीम ग्रूप को इसके लिए जमीन चाहिए थी मगर इसे लेकर सरकार और किसानों के बीच विवाद भड़क गया कई महिनों तक हिंसा होती रही एक तरव है कम्मिनुस्ट का समर्थन में जो चाहता है कि यह जो सिल्प बने और जमीन लेने के लिए और एक तरव है भूमी नहीं देगा भूमी उच्छेत पतिरोत कोमिटी दोनों तरव लड़ाई हुआ था इस तरव था खेजुरी विधान सभा इस तरव था नंदी ग्राम विधान सभा नंदी ग्राम में विरोधी किसानों की एक सामिती बन गई थी जिसके अगवा नेताओं में शामिल थे त्रणुमूल कॉंग्रस के स्थानिय नेता शेक सूफियां वो बताते हैं कि 15 मार्च 2007 को गोली चलने के खबर के बाद ममता बेनर जी कैसे नंदी ग्राम पहुची ममता तब जिन लोगों से मिली उनमें कंचन माल भी थी जो बाकी गाओंवालों के साथ प्रदर्शन करने गई थी और उन्हें गोली लग गई मैं एक घायल पडोसी लड़के को पानी बिला रही थी तभी मुझे भी गोली मार दी यहां गोली लगी थी इस जग है अब दाग कम हो गए हैं मुझे पहले नंदी ग्राम ले गए फिर ताम लोग तब वहां ममता दीदी आई और मुझे देखने के बाद फॉरण कोलकता के पीजी अस्पताल भेज दिया नंदी ग्राम हिंसा के बाद आंदोलन हुआ वाम मोर्चा सरकार की बदनामी हुई और आखिर 2011 में ममता बैनर जी मुख्यमंत्री बन गई नंदी ग्राम और सिंगूर ममता बैनर जी ने इन ही दो जगों से शुड़ू किये अपने आंदोलन के दम पर पश्यम मंगाल में वाम पंथियों के 34 साल पूराने किले को ढहा दिया था एक दशक बाद ममता बैनर जी ने नंदी ग्राम को लखी बताते हुए अलान किया है कि 2021 में उनकी वेज़ा यात्रा नंदी ग्राम से ही शुड़ू होगी हाला कि नंदी ग्राम में ऐसे लोग बड़ी संखा में मिलते हैं जिन्हें फैक्टरी ना लग पाने का मलाल है अगर जमिन उसको ले लिया एक्वर किया जाए तो एक्वर सिस्टेम सही नहीं था ठीक है ना सिस्टेम अगर सही रहता तो आदमी यहां पर अभी जो यहां पे जो वेकारत मतलब की जो बेरोजकारी चल रहा था यह बेरोजकारी तो अगर यह सब कामपनी होता तो यह बेर वामनेता कहते हैं नंदी ग्राम के वाकाई को फर्जी तरीके से बढ़ा चड़ा कर पेश किया गया तो क्या वाम पंथियों से कोई गलती ही नहीं हुई जानकार बताते हैं ऐसा नहीं है उनसे गलती हुई थी वहाँ से यो पंचायत की लोग हैं जो सीपीएम की ही थे उन्होंने प्रोटेस्ट किया कि यहाँ पर क्या करना चाहिए यह सही जगा है यह लोकेशन सही है या नहीं है तो जोतिवाभू ने कहा था कि कंसल्ट करो लेकिन वो प्रोसेस ऑफ कंसल्टेशन सत्ता जाने के दस साल बाद वाम मोर्चा पिछले एक-दो सालों में नंदीग्राम में फिर से पाउँ जमा रहा है जिस शुभेंदू अधिकारी ने कहा था लाल जंडा पकड़ने वाला कोई आदमी नहीं मिलेगा आज समय का परिहास देखिए वो खुद अपनी पार्टी का जंडा छोड़ चुके हैं आज भगवा जंडा पकड़ चुके हैं यही होता है इतिहास नंदिगराम के इतिहास बहुत कुछ बदल गया नहीं बदली तो बस घरीब किसानों की जंड़ी हम लोग साधारन लोग हैं, एक वोट है, उसके अलावा तो हमारे पास कुछ है नहीं बचाने वाला बचाएगा, मारने वाला मारेगा, किसी तरहे जिंदगी चल रही है हमारे लिए तो इसके साथ भी हार है, उसके साथ भी हार है मेरा तो बेटा भी यहाल में चला गया, अब तो कुछ बचा भी नहीं। नंदिग्राम एक राजनीतिक संग्राम नहीं, भारत की राजनीतिका एक आईना है, जिसमें आखिरी कतार पर बैठे लोग नजर नहीं आते। अपूरु क्रिशन, बीबीसी, नंदिग्राम